Hello friends, welcome back to my channel. और एक बार फिर से मैं शिक्षा विभाग का आज का तमाम न्यूज़ जो है उसको लेकर आई हूँ, जिसमें सबसे पहला न्यूज़ है बिहार शिक्षक नियोजन को लेकर ही। डीएलएड पर शीघ्र स्थिति हो स्पष्ट। बिहार में एक लाख शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया पिछले महीने आवेदन व मेधा सूची जारी होने के बाद स्थगित कर दी गई। बिहार में छात्र शिक्षक अनुपात जो है काफ़ी दयनीय है। यहाँ आरटीई मानक के अनुसार शिक्षकों का घोर अभाव है। नियोजन प्रक्रिया बरसों बाद शुरू तो हुई, लेकिन मझधार में उलझ गई। अतएव एनसीटीई जैसी संस्था से आशा की जाती है कि शीघ्र ही शिक्षा विभाग को स्पष्ट जानकारी दे ताकि बहाली की प्रक्रिया शुरू की जा सके। सौरभ भारद्वाज रोसड़ा के हैं, उनका कहना है, तो ये न्यूज़पेपर में आया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट जो खबर है वो है हनुमान बिहार विश्वविद्यालय और प्रसाद एन ओ यू के वीसी। ठीक है, इंजीनियरिंग कॉलेजों व पॉलिटेक्निक में नियुक्त होंगे पंद्रह सौ अंठावन शिक्षक। तकनीकी विश्वविद्यालय के लिए ड्राफ्ट किया गया तैयार। साठ से पैंसठ के बीच रह सकता है कट ऑफ। सिपाही बहाली साठ से पैंसठ के बीच रह सकता है कट ऑफ। उत्तर वायरल की अफवाह उड़ती रही, पार्षद ने किया सिरे से खारिज। परीक्षार्थी के पास मिले चिट पर ऐसे लिखे थे उत्तर। मार्च अप्रैल में आएगा इंटर व मैट्रिक का रिजल्ट। कुछ हड़ताली शिक्षक संगठनों ने काम पर लौटने की जताई इच्छा। अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चल रहे शिक्षक संगठनों की एकता दरकने लगी है। बिहार प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ और कुछ अन्य संगठनों ने शिक्षा विभाग को लिखित आवेदन देकर काम पर लौटने की इच्छा व्यक्त की है। शिक्षा विभाग के अफसरों ने उस उनके आग्रह पर तत्काल इंटरमीडिएट की उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में उन्हें लगाने का आदेश जारी किया। शिक्षक संघ के महासचिव शंभू कुमार सिंह और उप महासचिव राजेंद्र कुमार बनफूल की तरफ से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आर के महाजन को लिखे पत्र में कहा गया है कि हम मुख्यमंत्री के आभारी है कि उन्होंने बिहार के वित्त रहित अनुदानित स्थापना की अनुमति प्राप्त माध्यमिक विद्यालय एवं अस्थायी मान्यता प्राप्त पशुकृत माध्यमिक विद्यालय को लाभ दिया। बिहार सरकार के भविष्य में सहयोग की अपेक्षा करते हुए माध्यमिक परीक्षा के मूल्यांकन में सहयोग करेंगे। आग्रह किया है कि इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी को बता दिया जाए ताकि किसी तरह का भ्रम फैलाए जाने पर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ से अवगत किया जा सके। ठीक है, नेक्स्ट है होली नहीं मनाएँगे शिक्षक, नौ और ग्यारह मार्च तक धरना नहीं। इंटर मैट्रिक रिजल्ट मार्च अप्रैल में। हड़ताली शिक्षक नहीं मनाएँगे होली, सांसद विधायकों का घेराव करेंगे हड़ताली माध्यमिक शिक्षक, शिक्षा मंत्री भी नहीं मनाएँगे।
शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन प्रसाद वर्मा भी होली नहीं मनाएँगे। शिक्षा मंत्री श्री वर्मा ने रविवार को बताया कि चूँकि हड़ताल पर चल रहे शिक्षक उन्होंने भी होली नहीं मनाने का फैसला लिया है तो उनकी भावना शिक्षकों के साथ है। हालाँकि शिक्षा मंत्री श्री वर्मा ने शिक्षकों से आह्वान किया है कि हड़ताल से लौटे सर, उनकी सरकार शिक्षकों के हितैषी है। उनकी सरकार ने ही नियोजित शिक्षकों को नियत वेतन पर वेतनमान में लाया है। वेतन वृद्धि ने वेतन वृद्धि की उनकी मांग पर सरकार गंभीर है। श्री वर्मा ने कहा कि हड़ताली शिक्षकों द्वारा होली नहीं मनाने के फैसले से उनकी भावना आहत हुई है। हड़ताल से गलत संदेश जा रहा है, शिक्षक इसे समझे और काम पर वापस लौटे। दूसरी ओर बिहार टीईटी शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार, प्रदेश महासचिव लाल बाबू यादव एवं प्रदेश महासचिव आरपी सिन्हा ने मुख्यमंत्री शिक्षा मंत्री आगे है, योगदान दीजिए, निलंबन मुक्त होइए। पटना में सिपाही भर्ती परीक्षा में चौदह अभ्यर्थी, फर्जी अभ्यर्थी गिरफ्तार। वित्त रहित कॉलेजों ने अनुदान के बदले सरकार से मांगा वेतनमान। देश में ढाई हजार महिला वैज्ञानिकों की सुपर टीम तैयार हो रही। चिराग पासवान से मिले शिक्षक। कुछ हड़ताली शिक्षक संगठनों ने काम पर लौटने की जताई इच्छा। कॉलेज में लेक्चरर करेंगे मैट्रिक का मूल्यांकन। कदाचार के 109 मामले, कई आरोपितों को भेजा गया जेल। जनरल कटऑफ पैंसठ अंक तक जाने का अनुमान। मूल्यांकन में योगदान देने वाले को ही मिलेगा वेतन। चिराग ने सुनी शिक्षकों की चिराग ने सुनी शिक्षकों की समस्या, बात करेंगे सीएम। आज करेंगे शिक्षा मंत्री का पुतला दहन। मैट्रिक परीक्षा में मूल्यांकन कार्य में योगदान नहीं करने वाले 110 शिक्षकों पर प्राथमिकी। निलंबित शिक्षक योगदान करना चाहते हैं तो किए जाएँगे निलंबन मुक्त। आज से ग्यारह तक विधायकों और सांसदों का आवास घेरेंगे शिक्षक। होली बाद सभी पंचायतों में होगी नौवीं की पढ़ाई। तो ये था आज का शिक्षा विभाग का तमाम खबर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह का न्यूज़ लेकर मैं अपने चैनल पर आते रहती हूँ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।